Unacademy. Let's crack it.
नमस्कार दोस्तों, pathfinder पर आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम निधि है। दोस्तों, एक बहुत बड़ी न्यूज़ है जहां पर ये पता लगा है कि स्विट्ज़रलैंड, नॉर्वे जैसे कुछ यूरोपियन राष्ट्रों ने मिलकर भारत के साथ एक बहुत बड़ी 100 बिलियन डॉलर की एक Investment डील फाइनलाइज कर दी है। इस डील से दोनों ही जो ब्लॉक्स हैं, मतलब जो यूरोपियन नेशंस हैं, जो ट्रेड ब्लॉक है उसको और भारत को फ़ायदा होने वाला है इन दी कमिंग फ्यूचर। ये काफ़ी बड़ा एक मैं कह सकती हूँ कदम है और एक first of its kind deal है जो कि की गई है between these European nations and India. ठीक है, सो न्यूज़ देख लेते हैं। India eyes hundred billion dollar investment deal with Switzerland, Norway etcetera. ठीक है, इसमें एग्जैक्टली क्या क्या है, क्या क्या इसके प्रॉस्पेक्ट्स होंगे, किन किन एरियाज में काम किया जाएगा, इन सब चीज़ों के बारे में डिटेल में बात करते हैं। सो इंडिया बहुत ही क्लोज है इस डील को फाइनलाइज करने में, जो कि first of its kind trade deal है, जहां पर एक small group of European nations invest करेंगे 100 बिलियन डॉलर्स भारत में अगले 15 सालों में। और उसके बदले में उनको क्या चाहिए? उनको चाहिए ईजियर ट्रेड एक्सेस। भारत में, भारत की जो मार्केट है, जो विविधता है, हम दुनिया के सबसे ज़्यादा पॉपुलेटेड कंट्री हैं, तो हमारी पॉपुलेशन उनके लिए एक बहुत बड़ी मार्केट है, तो उनको यहाँ पर ईजी एक्सेस चाहिए, ट्रेड एक्सेस चाहिए, जिसके बदले में वो 100 बिलियन डॉलर्स का Investment यहाँ पर करने वाले हैं। तो यूरोपियन फ्री ट्रेड एसोसिएशन, जिसमें नॉर्वे, आइसलैंड, लिंकनस्टाइन और स्विट्जरलैंड जैसे देश आते हैं, इन्होंने कमिटमेंट किए हैं as a part of this trade pact कि वो इतना Investment करेंगे और बदले में उनको ट्रेड एक्सेस यहाँ पर मिल जाएगा भारत में। ठीक है, इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे, क्या-क्या इसमें प्रॉस्पेक्ट्स होंगे, इन सब चीज़ों के बारे में डिटेल में बात करेंगे, और भारत कैसे Investment हब बनता जा रहा है सभी राष्ट्रों के लिए, इसके बारे में बात करेंगे। बट बिफोर मूविंग फॉरवर्ड, ये मेरा छोटा सा इंट्रोडक्शन है दोस्तों। This is my Telegram channel, जहां पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं मेरी सभी क्लास की अपडेट शेड्यूल्स और पीडीएफ्स के लिए। Unacademy सेंटर्स पर इस समय कोर्सेज चल रहे हैं, आप जाकर एनरोल कर सकते हैं वेरियस कोर्सेज में। किसी भी और जानकारी के लिए आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं। दोस्तों, आपको विजिट करना है सेंटर और आपको 35% तक का डिस्काउंट यहाँ पर मिल जाएगा। इसी तरह मुखर्जी नगर सेंटर में भी ये कोर्सेज हमारे शुरू हो चुके हैं। कोई भी और ज़्यादा जानकारी के लिए आप सेंटर विजिट कर सकते हैं, मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं या फिर इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं टू अवेल 35% तक का डिस्काउंट। साथ ही यूपी प्रयागराज में भी आपको ऑफर प्राइस मिल रहा है फिलहाल इन कोर्स कोर्सेज पर। यहाँ पर ना केवल आपको यूपीएससी की तैयारी बल्कि यूपी पीसीएस की तैयारी भी कराई जा रही है बहुत ही नॉमिनल प्राइस पर। उसमें भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, सेंटर विजिट कर सकते हैं सिविल लाइंस में, या फिर नंबर पर कॉल कर सकते हैं, या फिर मुझे टेलीग्राम चैनल पर भी जाकर मैसेज कर सकते हैं। I am going to help you with this. ठीक है।
तो जो डील है पूरी, इसका एक तरह से रूपरेखा पूरी तरह से तैयार कर ली गई है और फिलहाल जो डेलिब्रेशंस हैं वो फाइनल Investment अमाउंट पर को लेकर चल रही हैं, जहां पर ये कहा जा रहा है कि अगले पंद्रह सालों में सौ बिलियन डॉलर तक का Investment यहाँ पर हो सकता है। ठीक है, जहां भारत इस जो ट्रेड अग्रीमेंट है, जो कमिटमेंट है सौ बिलियन डॉलर के Investment का, इसको लीगली बाइंडिंग चाहता है, वहीं पर यूरोपियन ऑफिशियल्स की तरफ से कहना है कि जो अमाउंट है इसको एक गोल की तरह देखा जा रहा है और यहाँ पर कोई भी लीगल मीन्स नहीं होंगे टू क्लेम इट, ये कहा जा रहा है अग्रीमेंट में। ठीक है ना, अगर हम F T E F T A countries की बात करें तो जो एग्रीमेंट है जो पिछले सोलह सालों से तैयार हो रहा है, बन रहा है, इससे अलाउ किया जाएगा जो मैन्युफैक्चरर्स हैं वो एक्सपोर्ट कर सकते हैं अपने प्रोसेस प्रोसेस्ड फूड, बेवरेजेस, मतलब यूरोपियन नेशंस अपने जो प्रोसेस्ड फूड हैं उनके या बेवरेजेस हैं या इलेक्ट्रिकल मशीनरीज हैं या कोई भी और इंजीनियरिंग प्रोडक्ट्स हैं उनको रिड्यूस टेरिफ में हमारे यहाँ भेज सकते हैं, एक्सपोर्ट कर सकते हैं, जिसमें ऑब्वियसली हमारी मार्केट कितनी बड़ी मार्केट है, वन पॉइंट फोर बिलियन लोगों की मार्केट है, तो उनके लिए काफ़ी अच्छा एक ट्रेड यहाँ पर कह सकते हैं कि पोटेंशियल है भारत में। ठीक है, साथ में इस डील से फ़ायदा होने वाला है फार्मास्यूटिकल और मेडिकल डिवाइसेस को भी, डिवाइस इंडस्ट्री को भी, ई एफ टी ए की, अगर वो भारत के साथ इस डील को फाइनलाइज कर देते हैं तो। तो it is a win win for both the countries, हमें Investment मिलेगा, उनको एक मार्केट मिल जाएगी, इसीलिए कहा जा रहा है कि it's one of its kind, पहली अपने तरह की एक डील है। नाउ जो Investment भारत में आएगा E F T A countries से, उससे भारत को क्या बेनिफिट होने वाला है? देखिए E F T A countries को तो पोटेंशियल मार्केट मिल रहा है अपने प्रोसेस फूड के लिए, इलेक्ट्रिकल आइटम्स के लिए, मेडिकल डिवाइस इंडस्ट्रीज के लिए, है ना, फार्मास्यूटिकल्स के लिए। हमें फ़ायदा क्या होगा? हमारे यहाँ कम से कम मतलब more than one million jobs create होंगी जब इस तरह की ये मार्केट डेवलप होगी। Investment जो होगा उसका उद्देश्य है एग्जिस्टिंग और नए मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्ट्स में भी, मतलब उनको भी वो एक तरह से एम कर रहे हैं, उनमें भी इन्वेस्ट करेंगे। और अधिकतर ये जो Investment आएगा वो स्टेट स्पॉन्सर्ड ऑर्गेनाइजेशंस या फिर प्राइवेट बिजनेसेस से आएगा। तो भारत के लिए भी ये एक, मतलब दोनों ही चीज़ों के लिए, दोनों ही के लिए, वो जो E F T A block है, ट्रेड ब्लॉक है, उसके लिए भी और भारत के लिए भी बिल्कुल विन विन सिचुएशन यहाँ पर देखने को लग रही है अगर ये फाइनलाइज हो जाता है। अभी इस बारे में कुछ डिटेल या आधिकारिक पुष्टि कहीं से नहीं की गई है, लेकिन ऐसा लगता है कि बिल्कुल फाइनल, फाइनल है, क्लोजर पर है ये डील अभी। ठीक है ना, जो ट्रेड डील है वो इंश्योर करेगी market access for some agriculture products and वो गारंटी करेगी भारतीयों को ईजियर मूवमेंट। जो भारतीय प्रोफेशनल्स हैं अगर वो E F T A countries में जाना चाहते हैं एजुकेशन के लिए या जॉब्स के लिए, तो उसके लिए भी ईजियर मूवमेंट होगा। वो यहाँ आराम से आ सकते हैं, हम यहाँ से आराम से जाकर वहाँ काम कर सकते हैं। इस तरह की यहाँ पे सिचुएशन बनाई जा रही है। अगर हम ट्रेड ब्लॉक की बात करें तो स्विट्जरलैंड जो है is by far India largest commercial partner among the members of the EFTA bloc. इस पूरे ब्लॉक में स्विट्जरलैंड सबसे बड़ा पार्टनर है भारत का, जो कंप्राइज करते हैं European nations which are not members of European Union. जो ये नेशंस हैं European Union के मेंबर्स नहीं हैं, उनमें स्विट्जरलैंड हमारा सबसे बड़ा कमर्शियल पार्टनर है, ठीक है। अगर हम स्विस टू वे ट्रेड की बात करें भारत के साथ, तो वो 2022-23 फिस्कल ईयर में 17.14 बिलियन डॉलर्स की थी, out of 18.66 billion dollars with the whole group. मतलब पूरा EFTA block जो है इसमें अट्ठारह, साढ़े अट्ठारह बिलियन डॉलर की डील थी, ट्रेड हुआ था, जिसमें साढ़े सवा सत्रह, सत्रह पॉइंट वन फोर जो है वो लगभग स्विट्जरलैंड से आया था, ठीक है। तो देख सकते हैं कि स्विट्जरलैंड का बहुत बड़ा एक कॉन्ट्रीब्यूशन यहाँ पर रहा है भारत का ट्रेड में। तो अगर हम ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें, जैसे कि मैंने आपको बताया कि ऑफिशियल अनाउंस यहाँ पर नहीं किया गया। स्विस इकोनॉमी मिनिस्टर ने एक स्टेटमेंट में कहा कि जो भी टेक्स्ट है एग्रीमेंट का वो अभी भी फाइनलाइज होना है, और दोनों ही पार्टीज ये कह सकते हैं कि उन्होंने अग्री किया है कि वो डिस्क्लोज नहीं करेंगी डिटेल्स को इस स्टेज पर। मतलब it is almost there yet it is not officially announced, हम ये कह सकते हैं फिलहाल इस डील के बारे में। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि आगे ये भी बताया गया है कि जो मेन पॉइंट्स हैं जहाँ पर अग्रीमेंट हो गया है उसमें पेटेंट प्रोटेक्शन इज इंक्लूडेड, जिसको लेकर पहले काफ़ी ज़्यादा कंट्रोवर्सी रही है पास्ट में, कहीं ना कहीं इश्यूज रहते थे। इसके अलावा एक नए टाइप के Investment प्रमोशन चैप्टर की भी यहाँ पर बात की जा रही है इस अग्रीमेंट में। तो काफ़ी होपफुली अग्रीमेंट लग रहा है फिलहाल जो ट्रेड ब्लॉक है और जो भारत है उनके बीच में। वहीं नॉर्वे गवर्नमेंट से जब रीच आउट किया गया, पूछा गया इस बारे में, तो उन्होंने फिलहाल टर्म्स जो है डील की उस पर कमेंट करने से मना कर दिया। ऑलराइट, अब भारत की जो सिचुएशन है आज के समय में, भारत को एक सबसे बड़ा इन्वेस्टर Investment हब माना जाता है। यहाँ पर बहुत सारे देश इन्वेस्ट करना चाहते हैं और भारत बहुत तेज़ी से अट्रैक्ट कर रहा है इन्वेस्टर इंटरेस्ट अलग-अलग देशों से, क्योंकि हमारे यहाँ जो बिजनेसेस हैं उसमें पोटेंशियल है, हमारे जो रूल्स रेगुलेशंस हैं वो काफ़ी कह सकते हैं कि फ्लेक्सिबल किए गए हैं इस वजह से। साथ ही एक तो रीज़न ये है कि हमारे यहाँ एक, एक कह सकते हैं कि एक एनवायरनमेंट क्रिएट किया गया है कि बाहर से लोग आए इन्वेस्ट करें, बाहर की कंट्रीज इन्वेस्ट करें हमारे देश में। दूसरा एक कारण ये है कि चाइना से लोग अपने बिजनेस को डाइवर्सिफाई करना चाहते हैं, चाइना से बाहर निकलना चाहते हैं और नई मार्केट्स, नई ग्रोथ मार्केट्स को ढूंढ रहे हैं। तो भारत उसके लिए एक परफेक्ट मार्केट बन जाता है ऐसे देशों के लिए। इसके अलावा अगर भारत की हम ग्रोथ की बात करें तो भारत एक्सपेक्ट कर रहा है growth of seven percent in the fiscal year beginning in April. ये एक्सपेक्टेशन है जिससे हम दुनिया भर की फास्टेस्ट एक्सपैंडिंग मेजर इकोनॉमीज में आ जाएंगे, बहुत तेज़ी से बढ़ रही इकोनॉमी का एक हिस्सा बन जाएंगे, जो हम सभी प्रिडिक्ट भी कर रहे हैं, जैसा कहा भी गया है। यहाँ मैं आपको बता दूं यूएई भी भारत में 50 बिलियन डॉलर का Investment करने के बारे में सोच रहा है। तो फिलहाल तो हम दुनिया की नज़रों में as a investment, investors market या Investment हब की तरह हैं, और ये डील अगर हो जाती है तो it's going to be a remarkable या कहते हैं सिग्निफिकेंट Investment जो कहीं ना कहीं बूस्ट करेगा हमारी इकोनॉमी को भी। तो I hope this works for India. आप क्या सोचते हैं मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। इसके अलावा Unacademy के जो ऑफलाइन सेंटर्स हैं दोस्तों, वहाँ पर आपको सारे बेनिफिट्स मिल जाते हैं, जैसे free demo classes, offline current affair classes, one on one mentorship, educated doubt solving session, free magazine, library and wifi facility etcetera. So that will be all from my side. I hope you like the session. Do not forget to like, share and subscribe to the channel, and also hit the bell icon so that you get notifications about the latest update. कोई और जानकारी के लिए आप टेलीग्राम चैनल पर मुझे फॉलो कर सकते हैं और मुझसे वहाँ पर डायरेक्टली कनेक्ट भी कर सकते हैं। That will be all from my side. Thank you so much. God bless. Take care.